जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग JK Tyre company के बारे में बात करेंगे। देखिए, एक समय था जब M R F, Apollo tyres और सीएट जैसी कंपनियां भी छोटी कंपनियां हुआ करती थीं। छोटी कंपनी से ग्रो होकर आज वो इतनी बड़ी कंपनी बनी है। तो क्या JK Tyre में भी वो पोटेंशियल दिख रहा है कि एम आर एफ के जैसे कंपनी भविष्य में बन सके, एम आर एफ के जैसे नहीं भी तो कम से कम अपोलो Tyres और सीएट जैसी कंपनी बन सके। इस वीडियो में इन्हीं सब सवालों का जवाब एकदम आसान भाषा में देने की कोशिश करूँगा। बस आप लास्ट तक बने रहिए। इस कंपनी के फंडामेंटल और वर्तमान स्थिति को देखते हुए आपको बताऊँगा कि इसमें निवेश करना कितना सही रहेगा तथा अगर कोई व्यक्ति पहले से इसमें इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं तो उनकी अब आगे की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, यह जो J K tyres and industries limited company है, आप देखेंगे तो उन्नीस सौ बहत्तर से पहले यह सिर्फ एजेंसी बिजनेस से जुड़ी हुई थी। बाद में उन्नीस सौ बहत्तर के बाद यह Tyres और ट्यूब बनाने का काम शुरू की और आज Tyres और ट्यूब के मैन्युफैक्चरर्स और सेल्स का काम करती है तथा इस क्षेत्र में बहुत आगे निकल चुकी है। ट्रक और बस के लिए पूरे भारत में जितने Tyres और ट्यूब बनाए जाते हैं उसमें पैंतीस परसेंट अकेले यह कंपनी मार्केट शेयर कवर करके बैठी हुई है तथा एल सी वी और एस यू वी गाड़ियों के लिए बत्तीस परसेंट मार्केट शेयर कवर करके JK Tyres कंपनी बैठी हुई है। तो जब इतने हैवी क्वांटिटी में यह Tyres और ट्यूब का मैन्युफैक्चर और सेल्स करती है तो कहीं ना कहीं और मतलब इतना बड़ी मात्रा में मार्केट शेयर कवर करके बैठी हुई है तो मानना पड़ेगा कि बाजार में इसका दबदबा है। आप समझिए, एल सी वी का मतलब होता है लाइट कमर्शियल व्हीकल्स, यानी कि जो पिकअप या ऑटो अगर आप देखते हैं जिस पर सामान ढोया जाता है वो एल सी वी हो गया। और एस यू वी तो आप समझते हैं महिंद्रा की बड़ी बड़ी जो गाड़ियाँ आती हैं और भी तमाम जो आजकल बड़ी गाड़ियाँ आती हैं, कार्स आते हैं, सब एस यू वी के कैटेगरी में आते हैं। अब समझेंगे, मार्केट कैप है इसका तीन हज़ार करोड़, यानी कि यह एक स्मॉल कैप कंपनी इसको कह सकते हैं। और शेयर प्राइस है एक सौ चौबीस रुपये नब्बे पैसा। तो एक बात तो तय है कि मार्केट कैप के हिसाब से शेयर प्राइस परफेक्ट है। हालांकि दिनों इसका शेयर्स का स्थिति अच्छा नहीं चल रहा है, काफ़ी दिनों से डाउन ही जा रहा है। इसने हाई लगाया है एक सौ इकहत्तर रुपये का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। और ये हाई लगाया था पिछले ही साल अक्टूबर में। अक्टूबर में इतना रुपये का हाई लगाने के बाद शेयर प्राइस डाउन जाने लगा और उसके बाद कुछ दिनों तक कंसोलिडेट किया। तो सामान्यतः होता यह है कि जब कंसोलिडेशन से किसी भी स्टॉक का प्राइस मतलब बाहर निकलता है तो ऊपर जाता है, लेकिन इसका प्राइस जब कंसोलिडेशन से बाहर निकला तो और डाउन जाने लगा और नीचे चला गया। हालांकि अब उठना शुरू हुआ है। अब समझेंगे पीयर्स ग्रुप की बात करें कि यानी कौन कौन कंपनी इस कंपनी के टक्कर में है या यह कंपनी किस किस कंपनी को टक्कर दे सकती है, दे, दे रही है। तो देखेंगे इसमें M R F, Apollo tyres और सीएट जैसी कंपनियां शामिल हैं जिस जो इसके कंपेरिजन में है। ये तो बड़ी मतलब अच्छी बात है कि बड़ी बड़ी कंपनियाँ इस कंपनी के पीयर्स ग्रुप का हिस्सा है, कंपेरिजन में है। आप समझेंगे पी रेशियो इसका बहुत कम है, तो पी रेशियो सामान्यतः जितना कम रहे अच्छा होता है कि जब पी रेशियो कम रहता है तो उस समय एंट्री लिया जा सकता है, लेना चाहिए। तो अभी पी रेशियो है नौ पॉइंट जीरो नाइन, यानी कि एकदम परफेक्ट टाइम है। हालांकि एक बार आप आर एस आई भी चेक कर लीजिएगा, सिर्फ पी रेशियो देख के एंट्री मत ले लीजिएगा। लेकिन वैसे भी शेयर प्राइस अभी डाउन है, हाई से काफ़ी नीचे मिल रहा है। अगर आप आना चाहते हैं तो बेशक आ सकते हैं, लेकिन फिर भी मेरा सुझाव रहेगा एक बार आप आर एस आई जरूर देख लीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं इसके रेवेन्यू को और प्रॉफिट की, कंपनी प्रॉफिट में है कि लॉस में है समझेंगे। अभी तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने इसके बाकी हैं, हालांकि इसी माह में आएगा, लेकिन हमारे पास दिसंबर तिमाही तक का इसका डाटा उपलब्ध है, जिसके आधार पर मैं बता रहा हूँ। इस कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे क्वार्टर टू में हुआ था दो हज़ार नौ सौ सतासी करोड़ का और क्वार्टर थ्री में बढ़कर हो गया तीन हज़ार छिहत्तर करोड़ का, यानी कि कंपनी का सेल्स बढ़ा है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब प्रॉफिट देखते हैं तो देखिए क्वार्टर टू में इस कंपनी को प्रॉफिट हुआ था सड़सठ करोड़ का, जो कि क्वार्टर थ्री में कम होकर सिर्फ रह गया सत्तावन करोड़ का, यानी कि दस करोड़ का कंपनी को लॉस हुआ है तीन माह में। अब आने वाले क्वार्टरली रिजल्ट में देखा जाएगा कि को लॉस हुआ है, वो लॉस रिकवर हुआ है कि नहीं। प्रॉफिट की बात बाद में करेंगे। अगर फिर से सड़सठ करोड़ पर भी आ जाता है तब भी वो प्रॉफिट ही कहा जाएगा। और अगर अर्निंग पर शेयर देखेंगे तो अर्निंग पर शेयर कमाल का है, दो पॉइंट दो रुपया सत्तर पैसा था क्वार्टर टू में, जो कि क्वार्टर थ्री में थोड़ा सा कम हुआ है, दो रुपया तीस पैसा के आसपास आ गया है, लेकिन फिर भी अर्निंग पर शेयर दो दो अढ़ाई रुपये के आसपास है, तो बढ़िया ही है। अब यहाँ समझेंगे बुक वैल्यू है इसका एक सौ ग्यारह रुपया। इसके फंडामेंटल में जो सबसे अच्छा बात मुझे लगा वो इस कंपनी का बुक वैल्यू। बुक वैल्यू काफ़ी अधिक है, बुक वैल्यू जितना ज़्यादा रहे उतना अच्छा माना जाता है। और रिटर्न ऑन इक्विटी है ग्यारह पॉइंट आठ परसेंट। आर ओ सी देखेंगे तो यह भी बारह पॉइंट छः परसेंट है, यह अगर बीस परसेंट से अधिक होता तब ज़्यादा बढ़िया रहता। कोई बात नहीं, यहाँ तक भी ठीक है। अब देखेंगे कर्जा है कंपनी के ऊपर पाँच हज़ार एक सौ दस करोड़। देखिए कर्जा बहुत अधिक है कंपनी के ऊपर, यही एक मेन समस्या है कंपनी के ग्रोथ में बाधा बनने का। अगर कायदे से कंपनी अपने कर्जे को कम करती है आने वाले समय में तो इस कंपनी में ग्रोथ पक्का है। हालांकि रिजर्व है दो हज़ार छः सौ छियासी करोड़ का, लेकिन रिजर्व बहुत कम है और इसको अगर कंपनी बढ़ाती है और इसको कम करती है तब ज़्यादा मजा आएगा। अब समझेंगे यह कंपनी हर एक साल डिविडेंड देती है, साल में एक बार कम से कम डिविडेंड देती ही देती है। पिछले साल इसने अगस्त दो हज़ार इक्कीस में डिविडेंड दिया था दो रुपया प्रति शेयर, यानी कि एक शेयर पर आपको दो रुपये का डिविडेंड दिया था, जो कि कंपनी का मार्केट कैप जो है उसके हिसाब से ठीक है, कंपनी के अपना औकात के हिसाब से इन्हें डिविडेंड देगी, ठीक है। अब अगर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो देखेंगे इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है पचपन पॉइंट नौ थ्री परसेंट, प्रमोटर्स अच्छे खासे मात्रा में है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें विदेशी निवेशक और हमारे देश के जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स होते हैं उनकी हिस्सेदारी भी है। और उसमें भी कमाल की बात यह है कि विदेशी निवेशक अपने अपना स्टेक लगातार बढ़ा रहे हैं और अभी वर्तमान में आठ पॉइंट एक तीन परसेंट की इनकी हिस्सेदारी बढ़कर हो गई है। वहीं अगर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की बात करें तो इनकी हिस्सेदारी one point two seven percent है, कुछ ज़्यादा नहीं है लेकिन है, यह भी ठीक है। और पब्लिक के पास चौंतीस पॉइंट छः आठ परसेंट की हिस्सेदारी है। तो ओवरऑल अगर बात करें इस कंपनी में तो देखिए फंडामेंटल में कुछ खास दिक्कत नहीं है, बस कर्जा अधिक है और कर्जा अगर कंपनी कम कर लेती है तो बाकी ओवरऑल सब मस्त है, बिंदास है। अगर आप इसमें नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अभी इन्वेस्टमेंट करने की सलाह मैं इसमें नहीं दूंगा, क्योंकि इसका कर्जा इसके मार्केट कैप से काफ़ी अधिक है। बाकी फिर भी अगर आप करना चाहते हैं तो एक बार आर एस आई देख लीजिएगा और आर एस आई अगर ठीक ठाक हो, मतलब तीस चालीस का आसपास हो, तब आप एक स्मॉल क्वांटिटी इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।